Good morning children. How are you all? बच्चों, आपको पता है आज हम बात करने वाले हैं Water की। Water मतलब पानी, और Water हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। हमें पानी के बिना चलेगा नहीं चलेगा। पानी सबको चाहिए, एनिमल्स को चाहिए, बर्ड्स को चाहिए और किसको? हमको भी चाहिए। सबको चाहिए पानी। पानी के बिना तो हम मर जाएंगे। ट्रीज को भी पानी चाहिए। सब फ्लावर्स जो छोटे छोटे प्लांट्स पे उगते हैं उनको भी पानी चाहिए, ग्रास को भी पानी चाहिए और पूरी दुनिया में जितने भी सब लोग हैं उनको सबको पानी चाहिए। तो पानी के बिना तो हम लोग रह नहीं सकते हैं, इसलिए पानी बहुत जरूरी है, बहुत इम्पोर्टेंट है। और हमें देखना है कि बिल्कुल पानी वेस्ट ना हो, वरना पानी तो खत्म हो जाएगा, तो फिर हम लोग क्या यूज करेंगे, है ना? पानी तो हमें ड्रिंकिंग में चाहिए, कुकिंग में चाहिए, क्लीनिंग में चाहिए और सब चीजों में हमें पानी चाहिए। पानी के बिना तो हम कुछ भी काम नहीं कर सकते हैं, इसलिए हमें पानी वेस्ट नहीं करना है और बहुत केयरफुली यूज करना है, है ना? तो चलो हम देखते हैं किसको किसको पानी चाहिए और उसके क्या-क्या यूजेस है। Okay children, so from our sunshine book we will be learning importance of water and uses of water. Okay, so let's start children. Children, take out your pink sunshine book and open to page number 5555. Today we will be learning a new topic, water. आपको पता है Water मतलब क्या? हाँ, Water मतलब पानी। तो आज हम इसके बारे में पढ़ने वाले हैं।
Look, say and learn. यहाँ पे हमें देखना है, बोलना है और फिर सीखना भी है। पानी हमारे लिए बहुत जरूरी होता है। Okay, so now let's read what has been written. This is Bruno. ये कौन है? ये है Bruno. And this is Kitty. ये कौन है? किटी है। ब्रूनो तो डॉग है और किटी एक कैट है। दोनों क्या कर रहे हैं? दोनों पानी पी रहे हैं। Kitty and Bruno both are drinking water. Now we will read further. This is Anita and her friends. ये कौन है? अनीता है और उसके फ्रेंड्स है, उसके दोस्त है। Bruno, Kitty, Anita are also friends. ये सब फ्रेंड्स है। ब्रूनो जो डॉग है, किटी जो कैट है और अनीता, वो सब लोग फ्रेंड्स है। They drink water when they are thirsty. They drink water when they are thirsty. जब उनको प्यास लगती है तो वो क्या करते हैं? सभी लोग पानी पीते हैं, है ना? तो एनिमल्स को भी पानी चाहिए और हमको भी पानी चाहिए। और आगे किसको पानी चाहिए? This is a mango tree. Trees को भी पानी चाहिए। This is a mango tree. A tree also needs water. We all need water. ये मैंगो ट्री है और उसको भी पानी चाहिए। तो हर एक ट्री को भी पानी चाहिए। जो हमें दिखाई देते हैं, जो ग्रास है, छोटे प्लांट्स है, ट्रीज है, वो सबको क्या चाहिए? पानी चाहिए।
Now children, we move to the next page and watch the rhyme. ये एक अम्ब्रेला सॉन्ग है, तो आज हम ये राइम करने वाले हैं। Watch the rhyme, then sing along with actions. तो ये कौन सा सॉन्ग है? अम्ब्रेला सॉन्ग। देखो ग्रीन कलर की अम्ब्रेला है ना, उसका सॉन्ग है। Okay. Down came the raindrops, splash, splash, splash. Let's run for cover, dash, dash, dash. Pitter, patter, pitter, patter, drip, drip, drop. I am under my umbrella till the raindrops stop. मतलब ये पोयम का अभी हम मीनिंग देखेंगे। Down came the raindrops, splash, splash, splash. मतलब जब रेनड्रॉप्स नीचे आते हैं तो पूरा स्प्लैश होता है। देखो ऐसे सब पानी नीचे आता है। Let's run for cover, dash, dash, dash. मतलब जब रेन आता है तो हमें कवर के लिए भागना पड़ेगा, वरना हम गीले हो जाएँगे। Pitter patter pitter patter, drip drip drop. मतलब जब बारिश गिरती है तब कैसे टिप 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 आवाज आती है, है ना? I am under my umbrella till the rain drop stops. मतलब मैं तब तक अम्ब्रेला के नीचे रहूँगी जब तक रेन ड्रॉप्स बंद नहीं होते, स्टॉप नहीं होता। ओके, तो ये पोयम का ये मीनिंग है। तो let's sing this poem again. The umbrella song. Down came the raindrops, splash, splash, splash. Let's run for cover, dash, dash, dash. Pitter, patter, pitter, patter, drip, drip, drop. I am under my umbrella till the raindrops stop. Okay, now children, we move to the next page.
Look and say. We use water in different ways. मतलब हम लोग पानी अलग अलग तरीके से यूज करते हैं। पूरे दिन में हमें कितनी बार पानी यूज करना पड़ता है? बहुत सारी बार। तो हम देखेंगे कि हम पानी किसमें यूज करते हैं। ओके, फर्स्ट पिक्चर में हमें दिखाई दे रहा है कि ये बॉय पानी पी रहा है। He is drinking. तो फर्स्ट यूज है ड्रिंकिंग। हमें पानी पीना चाहिए। तो जब प्यास लगती है तो हमें पानी पीना पड़ता है, है ना? हमें पानी पीने से बहुत अच्छा लगता है। पानी पीने से हमारी सेहत भी अच्छी रहती है। Okay, so children we have to drink lots of water. बहुत सारा पानी हमें पीना चाहिए और हमें साफ सुथरा पानी पीना चाहिए। पानी बॉईल करके पीना चाहिए ताकि उसमें जर्म्स सब मर जाए और हमें क्लीन क्लीन पानी मिले। नेक्स्ट है बेदिंग। हमें किस चीज में पानी यूज करना पड़ता है? बेदिंग मतलब नहाना। देखो ये बकेट में पानी है और हमें क्लीन क्लीन Water से नहाना चाहिए तो हमारा बॉडी भी क्लीन हो जाएगा। नहाने के समय हमें टैप चालू रख के नहीं नहाना है क्योंकि उसमें पानी वेस्ट होता है। हमें जितने पानी की जरूरत है उतना पानी ही हमें बकेट में निकालना है और वो पानी से हमारे बॉडी पे सोप लगा के पानी डाल के सब क्लीन करना होता है। क्लीन क्लीन बॉडी है ना। और फिर थर्ड यूज है वॉशिंग। हम हमारी कार, पापा का स्कूटर, हमारी साइकिल सब वॉश करते हैं। तो वो वॉश किससे करते हैं? Water से, पानी से, है ना। आपकी मम्मी पानी भी कपड़े वॉश करने के लिए यूज करते हैं, है ना। और यूटेंसिल्स, बर्तन यूज, बर्तन का क्लीन करने के लिए भी पानी यूज होता है। तो वॉशिंग के लिए चाहे वो क्लोथ्स हो, यूटेंसिल्स हो या व्हीकल्स हो, हमें Water यूज करना पड़ता है।
नेक्स्ट है कुकिंग। कुकिंग तो बहुत अच्छा लगता है मम्मी को, है ना? मम्मी हर रोज नए नए आइटम्स बनाती है, आपके लिए बनाते हैं ना, तो वो कुकिंग के लिए भी Water चाहिए। मम्मी को रसोई में पानी चाहिए खाना बनाने के लिए, है ना? हम्म और नेक्स्ट है, अरे वाह, स्विमिंग। आपको स्विमिंग करना अच्छा लगता है ना? हम्म तो स्विमिंग के लिए भी क्या चाहिए स्विमिंग पूल में? Water चाहिए। तो अगर Water ना हो तो हम स्विम भी नहीं कर सकते, है ना? और नेक्स्ट है सेलिंग। आप गए हो कभी सेलिंग पे? बोट में बैठ के, यॉट में बैठ के या शिप में बैठ के आपको पानी में जाना होता है। उसमें हम दूर दूर तक पानी में जा सकते हैं। तो सेलिंग के लिए भी Water चाहिए, है ना? आपको पता है मछलियां भी पानी के बिना नहीं रह सकती। अगर उसे पानी से बाहर निकालो तो वो मर जाएगी। तो चलो मछली का गाना गाते हैं। मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। पानी में डालो तैर जाएगी, सारा पानी पी जाएगी। तो बच्चों, आज हमने सीखा कि पानी हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है, है ना? तो आपको पानी बिल्कुल वेस्ट नहीं करना है। Okay, bye children.